साथियों, इंग्लिश की एक कहावत होती है, winners do not do different things, they do things differently. एक काम को करने के कई तरीके होते हैं और जो दुनिया में जीतते हैं, आगे बढ़ते हैं, उनका हर काम को करने का तरीका अलग होता है। आज मैं एक छोटी सी कहानी, थोड़ा सा किस्सा आपसे सुनाऊंगा और आपको पता चलेगा कि छोटी-छोटी बातें वास्तु में आपको कहां से कहां ले जाती हैं। जानने के लिए ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बनने वाला है। साथियों, तरह तरह के किस्से मेरी लाइफ में आते रहते हैं, लोग मुझसे शेयर करते हैं क्योंकि लाखों सब्सक्राइबर मेरे पास हैं और मिलियंस के हिसाब से मेरे पास व्यूज आते हैं। तो होता क्या है कि लोग अपने अंदर की बातें, अपने किस्से मुझसे शेयर करते हैं। तो एक किस्सा मेरे सामने एक ऐसा आया कि जिसमें बहुत ज़्यादा परेशान था एक व्यक्ति, इसलिए क्योंकि उसके घर में जो उनके बड़े बूढ़े थे, खास तरीके से उनके जो पिताजी थे, उनको आदत पड़ गई थी। पड़ क्या गई थी, पहले से होगी उनकी आदत कि वो जो है ना टूटा फूटा कूड़ा कचरा ये वो, कोई इलेक्ट्रॉनिक का सामान टूट गया, कोई पंखा टूट गया, कुछ हो गया, खराब हो गया, उसको संभाल के रख लिया करते थे। और वो व्यक्ति परेशान था बहुत ज़्यादा। क्या किया उसने, इस वीडियो में आपको बताऊंगा नुस्खा। नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj. आपने पहचान लिया होगा कि मेरा तो बात करने का, मेरा आपको समझाने का अंदाज ही तो कुछ अलग होता है। हुआ क्या, मेरे पास एक मेल आई। देखिए, आज का जो टॉपिक है, मुकद्दर को बिगाड़े कहानी घर घर की, हर घर की कहानी। हर घर का मतलब ऐसा नहीं कि आपके घर की भी है, कुछ घरों में बहुत अच्छा सिस्टम भी होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा घरों के अंदर ये समस्या होती है। ये समस्या घर की नहीं होती, पूरे घर की नहीं होती, बल्कि घर में कोई एक मेंबर ऐसा हो जाता है जो कि सबके लिए समस्या पैदा करता है। अब देखिए, मेरे पास एक मेल आया था, इस मे, उसके मेल को मैंने अपने मेल के ऊपर ट्रांसफर किया ताकि उसकी प्राइवेसी को मेंटेन कर पाएँ। ये हुआ क्या था कि कोई व्यक्ति ने ये बताया, मेरे पास पहले मेल आई थी कि सर मैं बहुत परेशान हूँ, हमारे जो फादर हैं ना वो पुराने ज़माने के, पुरानी सोच के हैं, घर में कोई भी चीज़ ख़राब होती है उसको संभाल के रख लेते हैं। ऐसे होते होते हमारा घर जो है कचरा कचरा बन गया पूरी तरह से, घर बन, बिल्कुल कूड़ा बन चुका है, जहाँ देखो वहाँ टूटा फूटा सामान, बेकार सामान, फालतू सामान रखा हुआ है। मैं बहुत परेशान हूँ सर, समझा समझा के हार गया। अब किसी में क्या होता है कि जो नए ज़माने के बच्चे हैं उनको आदत होती है सामान सब ऐसे कचरा संभालने की, कहीं पुराने जो विचारों के लोग होते हैं वो संभालते हैं। हर तरह के लोग हमारे समाज में मिल जाते हैं। अब कैसे उनको ठीक करें, समझाना एक इलाज है, लेकिन समझने वाला समझने को तैयार तो हो। अब देखिए क्या तरीका किया, आप भी वही करना। जो फार्मूला मैंने उसको बताया था उस व्यक्ति को जिसका मेल है मेरे पास, ट्रांसफर किया अपने मेल के ऊपर, ये मेल आया हुआ है और इसकी मैंने प्राइवेसी मेंटेन की हुई है ताकि उसके बारे में ज़्यादा हम ना बात करें। देखिए इसको क्या था, इसकी समस्या कि जो सामान था, कूड़ा कचरा था घर में, वो सबका सब इकट्ठा होने की आदत पड़ी हुई थी। बहुत परेशान। मैंने उसको एक सलाह दी, मैंने उसको ये सलाह दी कि आप अगर अपने घर में अगर अपने फादर को अगर आप ये समझा नहीं पा रहे हैं तो मेरी वीडियो दिखाओ। उसने कहा सर आपकी मैंने कई वीडियो दिखा दी फादर को कि देखिए ये जो सामान होता है, जो कूड़ा कचरा होता है, इससे घर में आती है दरिद्रता, गरीबी इससे आती है, दरिद्रता से सुस्ती आती है, सुस्ती से हमें और हम गड्ढे में जाते हैं, जो हमारे घर में कई बार विकास नहीं होता, आपस में चिड़चिड़ापन होता है, झगड़े होते हैं, बहसबाजी घर के अंदर होती है, गरीबी आ जाती है, काम करने को दिल नहीं करता, हर समय सोते रहते हैं घर के लोग पड़े हुए, छोटी छोटी बातों में एक दूसरे को बहस करते हैं, अपने आप को समझते हैं अकलमंद, बाकी सबको समझते हैं बेवकूफ। अब क्या होता है, ये एक माहौल बन जाता है। ये जो माहौल बन जाता है किससे बनता है? ये बेकार के सामान से बनता है। अब आप पूछेंगे भारद्वाज जी उसने क्या किया, मैं आपको बताता हूं मैंने उसको क्या बताया। मैंने उसे ये कहा कि आप जो है अपने जो फादर जहां जहां सामान रखते हैं वो तो आपको आपको हटाने दे नहीं रहे हैं, कोई बात नहीं है। आप जहां से वो निकलते हैं, आते हैं, जाते हैं कमरे के पास, आप भी घर का कुछ ऐसा सामान ढूंढ लो जो कि उनके कमरे के पास, उनके रास्ते के पास जहां तहां इकट्ठा करना शुरू कर दो। उस व्यक्ति ने मेरी बात को माना और आपको हंसी भी आएगी सुन के। उसने भी घर का सामान, पुराने कपड़े, ये वो कचरा पचड़ा जो था वहां उनके रास्ते में पिताजी के पास रख दिया, वहां रख दिया। थोड़े दिन के बाद फादर ने टोका उसको कि बेटे क्या कर रहे हो, देखो ये बेकार सामान यहाँ रखा हुआ है, टूटा सामान यहाँ पड़ा, वो सामान यहाँ पड़ा हुआ है, क्योंकि दुखी हो गए। एक लिमिट के बाद में उनको परेशानी हुई। उसने फिर बैठ के समझाया कि देखिए पिताजी, आप जो कुछ करते हैं ना पूरे घर के अंदर, स्टोर में भर रखा, अपने अपने कमरे में भर रखा है, कोने भर रखे हैं, छत भर रखी है, ममटी में रखा हुआ सामान आपने, ये सामान हमारे घर में बहुत ज्यादा मुसीबत लाता है, ये वही लाता है जो आप अभी कर रहे हैं। अब आपको एहसास हुआ कि किस तरह से होता है, तो आपने भी क्या करना है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके घर में भी सामान कूड़ा कचरा होकर पड़ा रहता है तो आपने उसको हटाना है, तुरंत हटाना है। और ये स्टोरी, ये जो आपकी ये वीडियो है, दिखानी है उन लोगों को, चाहे आपकी माता जी हैं, पिताजी हैं, दादा दादी हैं, या आपके बच्चे हैं, या आपके भाई हैं, जो भी उनको दिखानी है। अब देखिए मेरे पीछे एक और चीज पड़ी हुई है, क्या है ये? लोग क्या करते हैं बहुत बार ना, जब रजाई से उठते हैं ना, हमने देखा कि सर्दियों में रजाई छोड़ी, उठे और उसके बाद वहां पे रजाई ऐसे भालू सा बन के पड़ा रहा। शाम को आएंगे, शाम को आके फिर उसमें घुस जाएंगे। टेबल के ऊपर खाना खाया, झूठे बर्तन वहीं पड़े हैं, सूख गए पड़ा पड़ा खाना वहां पर। जो जो सामान जहां पर था वहीं पड़ा रह गया। कपड़े अलमारी खोली तो खुली रहेगी, किताबें तो खुली रहेगी, मालूम पड़ा कि पूरा का पूरा सामान जो है कचरे से भर गया। आपके मन में क्या आ रहा है मैं बताऊं, आपके मन में ये आ रहा है कि भारद्वाज जी आप हर बात के पीछे कोई ना कोई लॉजिक, कुछ ना कोई साइंटिफिक रीजन जरूर बताते हैं। इसके पीछे साइंटिफिक रीजन बता कर जाना भारद्वाज जी। बताऊंगा, बिल्कुल बताऊंगा, उसी के लिए वीडियो बना रहा हूं आपके लिए मैं, ताकि उस पॉइंट पर आपको लाऊं और आपको बताऊं कि ये क्या, इससे इससे नेगेटिविटी क्यों आती है।
ऐसी रजाइयाँ बहुत होती हैं। स्टूडेंट लाइफ में देखा हमने बहुत बार, मेरा तो अपने जीने का तरीका अलग था, मैं बहुत सिस्टमेटिक जिया करता था। स्टूडेंट लाइफ में हमने देखा कि कपड़े ऐसे पड़े रहते हैं, बिस्तर ऐसे पड़े हुए हैं। स्टूडेंट्स के अंदर अपने जो हॉस्टल हुआ करते थे, हॉस्टल में रहा हूँ बहुत टाइम है, बहुत लंबे टाइम रहा हूँ हॉस्टल्स के अंदर, कई हॉस्टल में रहा हूँ और मैंने देखा है बच्चों की कुछ स्वभाव होता है, लेकिन उसमें कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा सुधरे हुए होते हैं, बड़े सिस्टमेटिक होते हैं, बड़े डिसिप्लिन होते हैं। और मैंने आपसे कहा था वही आगे बढ़ जाते हैं जो डिसिप्लिन में रहते हैं। और इसीलिए मैंने सबसे पहले आपसे कहा था कि winners do not do different things, they do things differently. उनका काम करने का, एक ही काम को करने का तरीका अलग होता है। ऐसा नहीं करना आपने, सुधारना अपने आप को। आप देखिए, आप सब मेरे चेले हैं, मेरे शिष्य हैं, मुझे गुरुजी बोलते हैं। आप मेरी बात मानेंगे ना, आप मुझे पता जरूर मानेंगे आप। अब इसके बाद आप देखेंगे, ये भी एक, देखिए ये भी एक नमूना है। नमूना इसलिए कह रहा हूं मैं, ये किताबें गल गई, सड़ गई, पुरानी होगी, पता नहीं किस बाबा आदम के जमाने की हैं, पता नहीं कब की हैं ये। इनको संभाल के रखा हुआ इन्होंने, और कहां पे रखा है, कपड़े भी वहीं पर हैं, सामान भी वहीं पर है, कोई टूटा फूटा पार्ट है, गाड़ी का पार्ट है, स्कूटर का पार्ट है, लाइट है, सब जहां जगह मिली वहीं घुसेड़ दिया उसको उठा के। साथियों, ये जो है जीने का तरीका बिल्कुल बहुत ज्यादा बेकार है। ऐसे जीने वाला कभी भी अपनी जिंदगी में आगे नहीं बढ़ेगा, ये मैं लिख कर दे सकता हूं। क्यों? क्योंकि जिसको जीने का तरीका नहीं आया, जिसने जीवन में सिस्टम नहीं सीखा, उसने कुछ नहीं सीखा। अब देखिए, इसके बाद उसको चाहिए था कि अपनी जो बुक्स थी बेच देता, बहुत पहले बेच देता। अब देखिए, इसके बाद में एक और तरीका, एक और चीज आपके सामने आ गई। ये देखिए, यहां पर भी यही, यही कर रखा है, जिसके हाथ में जो आया, जहां आया वहीं रख दिया। और आपको बताऊं एक बात, लोग संभालते क्यों हैं कचड़े को, कूड़े को संभालते क्यों हैं? वो ये संभालते हैं कि ये सामान एक दिन हमारे काम आ जाएगा। ठीक, कब काम आएगा ये तो पता नहीं, इस जन्म में आएगा, अगले जन्म में आएगा, दस जन्म के बाद आएगा, लेकिन हाँ संभाल जरूर लेंगे अभी। और ये सोच सोचकर उनकी जो आदत होती है ना, जो हमें बिगाड़ने का तरीका हमारा होता है ना, ये, ये बिगाड़ने का हमारा तरीका अपने आप को, ये हमारे ऊपर हावी हो जाता है। ऐसे जीना बंद करो। जो सामान आपको नहीं चाहिए, देखिए आप जो है कूड़ा कचरा या कोई भी पुराने टायर होते हैं, आपके पुराने रेडियो ट्रांजिस्टर होते हैं, टेप रिकॉर्डर उस जमाने के हैं जिनका कोई वैल्यू नहीं है। अब इनको अगर आप संभालते हैं, आप अभी रखें, बेचें, अभी समाज अगर इसको बेच देंगे, किसी को दे देंगे, किसी के काम आ जाएगा, समाज में आ जाएगा, रिसाइकल हो जाएगा। अगर आप इसको दस बीस साल संभालने के बाद अगर फिर फेंकेंगे, तब तक तो ये आधा सड़ जाएगा। आगे चलते हैं, ये देखिए, इसमें भी सिस्टम यही है। क्या हुआ कि जो चीज थी वही फेंक दी। ये कोई, ये भी कोई, ये भी, ये भी सबका सब नेगेटिव सिस्टम है। अब मैं आपको बताता हूं कि इसमें जो है ये नेगेटिविटी आती क्यों है, वास्तु के अनुसार ये सब चीजें नेगेटिविटी क्यों पैदा करती हैं। हम आपको बार बार बताते हैं कि Vastu is the science of directions and vibrations. तो जो वाइब्रेशंस होती हैं, जिसको हम कहते हैं एनर्जी चलती हैं, उनका एक चलने का तरीका होता है। बहुत बार ये लीनियर होकर चलती हैं, बहुत बार ये एंगुलर होकर चलती हैं। जैसे एनर्जी कभी ऐसे चलती है, कहीं कहीं पर ऐसे चलती है। देखिए ज्योमेट्रिकल, मेरी बात को समझना, आज मैं आपको साइंस की बात बता रहा हूं कि जो कूड़े कचरे से जो है जो नेगेटिविटी पैदा होती है क्यों होती है, शायद ये आपको कोई बताएगा नहीं।
ये जो एनर्जी चलती है, वाइब्रेशन चलते हैं हमारे, उनके चलने का तरीका कुछ इस तरह से होता है। एक, एक लाइन में चलती हैं कुछ वाइब्रेशंस, और इसके अलावा कुछ एनर्जीज ऐसी होती हैं जो इस तरह से चलती हैं। हर किसी एनर्जी का चलने का तरीका होता है, राइट। इसके अलावा कुछ वाइब्रेशंस या कुछ एनर्जीज ऐसी भी होती हैं जो कि अपवर्ड चलती हैं, ऊपर चलती हैं, कुछ ऊपर से नीचे चलती हैं। और हाँ, बहुत सारी वाइब्रेशंस जो हमारी लाइफ के अंदर चेंजेस लाती हैं, नोट कर लेना, वो वाइब्रेशंस जो हमारी लाइफ के अंदर चेंजेस लाते हैं वो बहुत बार स्पाइरल शेप में भी चलती हैं, इस तरह से चलती हैं, ठीक है। ये एंटी क्लॉक, दूसरी क्लॉकवाइज। इस पर कभी आपको वीडियो बनाकर समझाऊंगा कि कैसे काम करती हैं, इसको ग्रिड थ्योरी कहते हैं हम लोग। इसके अलावा और भी तरीके होते हैं, एंगुलर भी चलती हैं। एंगुलर जो होती हैं, जो वाइब्रेशन होती हैं, उनके भी चलने का तरीका कुछ इस तरह से होता है कि कुछ इस तरह से चलती हैं, ऐसे चलती हैं, ऐसे चलती हैं। अब मैंने इतना बताया और आपके समझ में आया होगा। जहां पर कूड़ा कचरा पड़ा होगा, जहां पर अस्त व्यस्त चीजें पड़ी होंगी, वहां पर जो है ये वाली जो एनर्जी है, ये एनर्जी ऐसी जगह पर, जैसे कहीं पर कुछ पड़ा हुआ है, कहीं देखिए कुछ पड़ा, ये कहाँ पड़ा हुआ है, जिसके हाथ में जो चीज जहां पर आई वहीं पर फेंक के चले गए। जो चीज जहां आई देखिए, ये देखिए, ये जो है टायरोड एंड है किसी गाड़ी का जिसका भी है, ये पुराना कूड़ा कचरा सबका सब जिसके दिल में आया, जहां आया वहां चले गए। तो आप सोचते हैं कि जो वाइब्रेशंस, जो नेचर के वाइब्रेशंस होते हैं वो सब के सब एक सिस्टम से चलते हैं, और जब उनके सिस्टम में कहीं रुकावट आती है तो उनको दाएं बाएं होकर निकलना पड़ता है। ऐसा होने से एनर्जी जो है अपने आप को फोटिक महसूस करती है। मैंने आपको मैसेज दे दिया, संभलिए, जागिए, सबको वीडियो दिखाइए जो लोग जीने का तरीका ठीक तरह से जीना नहीं जानते। क्यों? क्योंकि जो मानव जीवन है ना, जो शरीर भगवान ने दिया है, ये बहुत अनमोल है, बार बार नहीं मिलता। इसको जैसे आप मेंटेन करते हैं उसी तरह से आप अपने घर को मेंटेन करिए, क्योंकि वहाँ पर एनर्जीज आपको बहुत बड़ा लाभ देने वाली हैं, आपकी ज़िंदगी में आगे बढ़ाने वाली हैं। साथियों, ऐसे मेरे होते हैं सबके सब वीडियोस। आप अगर मेरे चैनल पर आज पहली बार आए थे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हर चैनल, हर वीडियो मेरा ऐसा होता है जो आपको बहुत कुछ देकर जाता है, रियली बहुत कुछ देता है। हाँ, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक बनता है ना मेरा, लाइक कर देना और हाँ शेयर करना मत भूलना। अगला वीडियो फिर आपके सामने आएगा, ऐसा ही कोई सॉलिड आपके सामने आएगा एक टॉपिक जिसकी वेट कर रहे हैं आप बहुत दिन से कि कहीं मिल जाए तो हो जाए आपका भला। तब तक के लिए दिया मुझे इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद।